लेट्स स्टार्ट फर्दर. आगे हम देखते हैं कि देखो जहाँ पे मैंने आपको दो फैक्टर्स बताए थे, एक डिमांड पुल और एक कॉस्ट पुश। तो डिमांड पुल की बात करते हैं, मैंने आपको बताया, आपके साथ मैंने पूरा डिस्कस किया गिटार का या पियानो का। तो अभी मैं आपको बताता चाहता हूँ कि देखो डिमांड ऑन मतलब व्हाट बेसिस के डिमांड कैन बी राइज। तो सबसे पहले देखते हैं गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, मतलब ऐसे कौन कौन से फैक्टर हैं जिनकी वजह से क्या होता है कि डिमांड जो है वो मार्केट में बढ़ जाती है। देखो गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर में मैंने यहाँ पर लिखा है स्कीम्स, पेंशन्स, विडो अलोवेंसेज। तो देखो स्कीम से जैसे मैं आपको बताता हूँ जनानी सुरक्षा योजना है या फिर एम जी नरेगा है, ठीक है, या फिर और बहुत अदर मतलब सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम या सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स जो हैं हमारे यहाँ पे जो कि गवर्नमेंट जो है वो लॉन्च की हैं। तो उससे क्या होता है कि जो भी स्कीम्स होती हैं, जैसे यहाँ पे मैंने एक मेंशन की हुई है जनानी सुरक्षा योजना, इसके थ्रू होता है कि हर लैक्टेटिंग मदर्स को, मतलब लैक्टेटिंग मदर मीन्स जो एक न्यूली यंग वंस को बर्थ देती है, न्यू बेबी को बर्न करती है, तो अब गवर्नमेंट अंडर दिस स्कीम क्या करते हैं कि उस लैक्टेटिंग मदर को सिक्स थाउजेंड जो है वो पे करती है, ठीक है। अब देखो वो लैक्टेटिंग मदर जो कि अर्लियर क्या करती थी कि अगर उसके पास पैसे नहीं होते थे तो वो मतलब मार्केट में जाके तो एक बेबी प्रोडक्ट्स या लाइक हम पैम्पर्स की बात करते हैं तो वो मतलब नहीं खरीदते थे। लेकिन अब हर एक जो है लैक्टेटिंग मदर को अगर वो मंथली या while giving birth to the newly young ones अगर गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है उसको सिक्स थाउजेंड, तो वो डेफिनेटली मार्केट में जाके तो बेबी प्रोडक्ट्स जो होंगे वो खरीदेंगे, ठीक है। अब जब जाके तो वो खरीदेंगे तो मार्केट में आपको पता है इतने पैम्पर्स या इतने बेबी प्रोडक्ट्स जो होंगे वो at that time were not available. तो अगर नहीं थे, अब क्या करेंगे कि जब ये सारे इतने सारे जाएंगे तो डेफिनेटली मतलब डिमांड बढ़ेगी। तो डिमांड बढ़ने से क्या होगा कि वो जो सेलर होगा, वो जो शॉपकीपर होगा, वो प्राइसेस को राइज कर देगा, प्राइसेस को बढ़ा देगा। अगर अर्लियर वो वन हंड्रेड का था, अब वो वन हंड्रेड टेन कर देगा, वन हंड्रेड फिफ्टीन कर देगा। तो मतलब this is one of the reason, ठीक है। ये वन ऑफ द रीजन मैंने आपको बताया कि due to which the demand can rise. और whenever there is a rise in the demand, when the rise of rise, हम बोलेंगे जो हमारे पास जो भी प्रोडक्ट्स हैं जब उनकी जो डिमांड जो होगी वो बढ़ जाएगी, तो on the basis of that, on behalf of that, वो जो सेलर होगा वो क्या करेगा कि उसके प्राइस को बढ़ा देगा। तो उससे फिर क्या होगी कि जैसे ही प्राइस बढ़ेंगी डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ने से क्या होता है कि purchasing पावर बढ़ती है और purchasing पावर बढ़ेगी तो INFLATION होगी, ठीक है। तो आगे हम नेक्स्ट देखते हैं डेफिसिट फाइनेंसिंग। डेफिसिट फाइनेंसिंग में होता है कि गवर्नमेंट जो होता है वो देखो लोन लेती है, वो लोन एक्सटर्नल सोर्सेज से भी लेती है और इंटरनल सोर्सेज से भी। एक्सटर्नल में आपको लेट बताता हूँ कि फॉर एग्जांपल आईएमएफ से, मतलब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से, या फिर वो वर्ल्ड बैंक से ही लोन ले लेती है, या फिर किसी भी कंट्री से, यूएसए से, या फिर इंटरनली मतलब आरबीआई से या अदर बैंक से अगर गवर्नमेंट लोन लेती है। अब ये गवर्नमेंट लोन क्यों लेती है कि समटाइम्स ये क्या करते हैं कि बहुत सारे जो स्कीम्स लॉन्च करते हैं, जैसे यही जनानी सुरक्षा योजना है, अब हर एक लैक्टेटिंग मदर को सिक्स थाउजेंड पे करने के लिए गवर्नमेंट के पास इतना रिजर्व्स नहीं होता है, तो वो समटाइम अगर वो लोन लेके तो अगर देना चाहती है, तो देखो जब लोन लेके तो अगर वो अपने एक्सपेंडिचर को मीट करेगी, अगर अपने एक्सपेंडिचर को फुलफिल करेगी, मतलब जो भी उसकी ज़रूरतें थी उनको वो पूरा करने के लिए अब उसने क्या किया कि लोन लिया। अब जब ये लोन लेंगे तो ये लोन क्या करेंगे कि आगे लोगों को देंगे, मतलब लोन लेके तो गवर्नमेंट ने क्या किया, मतलब मैं आपको बताता हूँ कि आईएमएफ से ही लोन लिया। अब जब उसने उससे लोन लिया तो अब ये अपनी स्कीम्स के थ्रू वही लैक्टेटिंग मदर को ही अगर देते हैं ये पैसे, तो जब उनके पास सिक्स सिक्स थाउजेंड आएगा तो वो डेफिनेटली डिमांड मतलब मार्केट में जाएंगे, मार्केट्स में वो बेबी प्रोडक्ट्स की डिमांड करेंगे, डिमांड करेंगे तो डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ने से फिर क्या होगा कि मतलब या लोगों की purchasing पावर बढ़ेगी, जब purchasing पावर बढ़ेगी तो ऑब्वियसली क्या होगा कि प्राइसेस जो होंगे वो राइज होंगे। सिमिलरली थर्ड रीजन है हमारे पास black money. Black money due to the corruptions या अनअकाउंटेड मनी हम जिसको बोलते हैं, ये किसकी वजह से होती है? करप्शंस की वजह से। मतलब एक ऑफिसर या जो भी जहाँ पे भी जिस भी डिपार्टमेंट में अगर वो काम कर रहा है तो अगर वहाँ पे वो क्या करेगा कि ब्राइब वगैरह रिश्वत वगैरह जो भी अगर लेता है तो लेने से उससे क्या होगा कि उसके पास जो होगी वो मनी बढ़ जाएगी, उसके पास पैसे ज़्यादा आ जाएंगे। अब वो टैक्स को मतलब देने के बजाय वो क्या करेगा, कुछ भी चीज़ें मार्केट में जाके ख़रीदना चाहेगा। तो अगर ऐसे इस मतलब वजह से होगा तो अगर वो मार्केट में जाके बहुत सारी चीज़ों को खरीदना चाहता होगा तो तब भी डिमांड बढ़ेगी, तो तब भी INFLATION होगी। हाई पॉपुलेशन की भी देखो, जितनी पॉपुलेशन ज़्यादा होगी उतनी ही जो होगी वो डिमांड बढ़ेगी। तो अर्लियर आपको पता ही है रिसोर्सेज तो जो आपने अगर आपने पढ़ा होगा तो वहाँ पे वो आपको देखो पॉपुलेशन जो है वो मतलब रैपिडली इंक्रीज़ हो रही है, लेकिन जो रिसोर्सेज हैं वो तो उतने ही हैं, वो तो कुछ मतलब उस हिसाब से नहीं बढ़ रहे हैं। तो अब हाँ अगर पॉपुलेशन होगी तो डिमांड भी डेफिनेटली बढ़ेगी, और डिमांड बढ़ेगी तो उससे क्या होगा कि INFLATION जो होगी वो भी होगी। उसके बाद देखो इंक्रीज इन फॉरेन इन्वेस्टमेंट, ये F I stand for foreign investment. देखो अगर हम फॉरेन इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं तो डियर स्टूडेंट्स देखो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको बताता हूँ कि एप्पल एक अमेरिकन कंपनी है, अगर वो इंडिया में आके तो इन्वेस्ट करते हैं। अब अगर वो इंडिया में आके इन्वेस्ट करते हैं तो वो उस आ, मतलब यहाँ पे बहुत सारे फिर जॉब क्रिएट होंगे। अब जॉब क्रिएट होंगे तो लोगों को अच्छी सैलरी भी मिलेगी as compare to Indian company. अगर वो अच्छी सैलरी देंगे तो डेफिनेटली लोग वहाँ पे काम करेंगे, और जब उनके पास लोगों के पास ज़्यादा मनी आएगी तो फिर वो वहीं पे जाएंगे, अल्टीमेटली कहाँ पे मार्केट में जाएंगे, मार्केट में जाएंगे तो डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी तो INFLATION होगी ही, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको बताया एक्सेस लिक्विडिटी। देखो लिक्विडिटी एक्चुअली होता क्या है कि लिक्विडिटी मीन्स कि money supply in the market. अब ये मनी सप्लाई कौन करता है? एक्चुअली ये मनी सप्लाई होता है एक आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी होती है, ये उसी के अंडर ही होता है। अब ये मॉनेटरी पॉलिसी में एक्चुअल होता क्या है, एक्चुअली इसमें जब भी क्या हो जाता है कि आरबीआई क्या करता है कि इंटरेस्ट रेट को क्या करता है कि रिड्यूस करता है। इंटरेस्ट मतलब इंटरेस्ट रेट के जिस इंटरेस्ट पे आरबीआई जो है वो लोन देता है बैंकों को, अब उस इंटरेस्ट रेट को वो रिड्यूस कर देता है। अगर मतलब पहले वो फाइव परसेंट के हिसाब से दे रहा था या छः परसेंट के हिसाब से दे रहा था, अब वो उसको रिड्यूस करके कम करके तो फोर परसेंट पर एनम देगा अगर वो, या पर मंथ देगा। तो अब इस फोर परसेंट की वजह से क्या होगा कि बैंक ज़्यादा से ज़्यादा लोन लेंगे। अब क्योंकि उनको मतलब ये अब इंटरेस्ट उनको कम पे करना पड़ेगा। अब जब वो ज़्यादा से ज़्यादा लोन अगर वो लेंगे तो उससे क्या होगा कि उससे ये होगा कि जब बैंक ज़्यादा से ज़्यादा लोन लेंगे तो बैंक भी आगे लोगों को लेंड करेंगे चीपर मतलब इंटरेस्ट रेट पे, ठीक है, मतलब कम इंटरेस्ट रेट पे। अगर उनसे फाइव फोर लिया है तो वो आगे अगर फाइव दे रहे हैं, फाइव परसेंट के हिसाब से दे रहे हैं, ठीक है। अब मतलब वो चीपर इंटरेस्ट लोगों को भी लगेगा तो लोन लोग भी जो होंगे वो लोन लेंगे। अब जब लोन जो लोग लेंगे वो भी डेफिनेटली मार्केट जाएँगे कंस्ट्रक्शन पर्पज़ की वजह से या कोई और चीज़ें खरीदने के लिए। जब भी वो कुछ भी चीज़ें ऐसी है मतलब दे वांट टू बाई, तो जो वो खरीदना चाहेंगे तो उसकी वजह से भी डिमांड बढ़ेगी, तो डिमांड बढ़ेगी तो प्राइस जो होगा वो क्या होगा, राइज होगा। तो these are the six different factors मैंने आपको बताए हैं जो that I have discuss with you due to which the demand can rise. और जब डिमांड राइज होगी तो purchasing पावर भी बढ़ती है, purchasing पावर जब आपके पास आ जाएगी, आपके पास मनी आ जाएगी, तो आप बहुत सारी चीज़ों खरीदने की विश करेंगे, तो उसी से क्या होगा कि INFLATION होगी, ठीक है। अब हम डिस्कस करते हैं कास्ट पुश INFLATION, जिसमें मैंने आपको बताया था बस सिर्फ सप्लाई शॉर्टेज हो जाती है। अब what are the various reason कि जिसकी वजह से सप्लाई जो है वो शॉर्टेज होती हो जाती है, सप्लाई कम हो जाती है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे मानसून। देखो इंडिया में जो मानसून है ये there are two types of monsoon, जैसे एक यहाँ से आता है हमारे पास, अ, क्या नाम है इसका, साउथ वेस्ट से, तो एक आता है हमारे पास नॉर्थ ईस्ट से। तो ठीक है, ये जो मानसून्स हैं ये मोस्टली वेरिएबल रहते हैं, मतलब देयर इज़ अ वेरिएशन, ठीक है। अब इस वेरिएशन में क्या होता है कि देखो कभी ज़्यादा बारिश होती है, कभी कम होती है, तो मतलब जब भी ये वेरिएशंस होती है तो इसका अफेक्ट अल्टीमेटली क्रॉप प्रोडक्शंस पे पड़ता है, ठीक है। अगर सम टाइम बारिश बिल्कुल नहीं हो रही तो देखो डेफिनेटली क्या होगा, फैमाइंस आएँगे, ठीक है। मतलब हम ये बोलेंगे कि ड्राट्स लाइक सिचुएशन जो होगी वो अकर होगी। जब ड्राट्स होंगे तो मतलब production of the crops totally destroy हो जाएगी, क्रॉप्स की प्रोडक्शन बिल्कुल लो हो जाएगी। अब जब क्रॉप की प्रोडक्शन ही कम होगी तो आप सप्लाई शार्ट तो होएगी, तो डेफिनेटली प्राइस जो होगा वो बढ़ेगा। इसी तरीके से अगर देखो एक्सेस रैन होती है तो उससे भी फ्लड लाइक सिचुएशन जो होंगी वो अकर होंगी, वो क्रिएट होंगी। अब जब फ्लड आएगा तो उससे भी बहुत सारी तफ-, मतलब फसलें जो हैं वो तबाह हो जाती हैं, तो उससे भी क्या होगा कि प्राइस डिस्टार्शंस होगा, मतलब प्राइस जो होगा फिर, अ, जो होगा वो बढ़ेगा। तो इसको हम बोलेंगे, अ, ये वन ऑफ द फैक्टर्स है that I have discuss, uh, in front of you, uh, of the cost push inflation. Second आ गया देखो होर्डिंग। होर्डिंग एक्चुअली होता है कि मैं इन टर्म्स जैसे मतलब चोरी हो जाना, ठीक है। अगर देखो वेयर हाउसेज हैं या फिर जो भी मंडीज़ में हैं, मंडीज़ हैं, तो इनके बीच में बहुत सारे इंटरमीडियरीज होते हैं। Intermediaries I means to say कि मतलब अब जब यहाँ से अगर आप, अ, सामान किसी एक जगह से दूसरी जगह लेके जा रहे हैं तो बीच में क्या होता है कि बहुत सारे टाइम पे क्या होता है कि बहुत सारी चीज़ों को वो वहाँ से चुरा लेते हैं। तो अब वो जो, जो ये जो होर्डिंग होती है इससे वजह से भी क्या होता है कि जो मतलब मोस्टली वेयर हाउसेज के अंदर या मंडीज़ के अंदर कि सप्लाई जो होती है वो रिड्यूस हो जाती है। अब जब सप्लाई रिड्यूस होगी, अब अगर गवर्नमेंट ने या मतलब किसी स्कीम के थ्रू, अ, जो है इतना अमाउंट या इतना टन जो है मतलब, उम, एक्स वाई टन अगर आपको देना था, लेकिन अब उससे ड्यू टू द होर्डिंग अगर उसकी सप्लाई में शॉर्टेज आ गई है तो अब जो होगा वो भी प्राइस बढ़ेगा, ठीक है। सप्लाई शॉर्टेज हो गई, हो जाएगी तो डिमांड आगे कांस्टेंट रहेगी। डिमांड अगर कांस्टेंट रहेगी, आपके पास, उम, मतलब, उम, सप्लाई शॉर्टेज है, फ्यू प्रोडक्ट्स हैं, तो आपने क्या करना है कि प्राइस को राइज करना है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर था किसका, कास्ट पुश INFLATION का। इसी तरीके से है कार्टिलाइजेशन। कार्टिलाइजेशन देखो कि मैं आपको इसमें एक बताता हूँ कि अर्लियर जब भी कहीं भी आप मार्केट में जाते थे तो देखो मोस्टली क्या होता है, कंपटीशन होता है।
कंपटीशन होता है कि आप क्या मतलब कोई ड्रेस ही लेना चाहते हैं, ठीक है? तो एक कोई मतलब एक या एक ब्लेज़र वगैरह या कुछ कोट वगैरह आप लेना चाहते हैं, या सिंपली हम शू की बात करते हैं, अगर आप शूज़ ही लेना चाहते हैं। देखो अर्लियर मतलब अगर आप किसी एक शॉप पे जा रहे हैं तो अगर आप कोई अच्छा शूज़ लेना चाहते हैं तो उसका प्राइस वो अगर आपको वन थाउजेंड बता रहा है तो सिमिलर फिर आप उसी टाइम एट दैट आपको किसी सेकंड मतलब दूसरे शॉपकीपर के पास जाएंगे तो वो क्या करेगा कि आपको नाइन फिफ्टी में या नाइन हंड्रेड में दे देगा। तो मतलब ये हो गया एक कंपटीशन। तो जहाँ पे कंपटीशन होता है तो आपको मतलब सस्ते प्राइस में आपको वो चीज़ें मिल जाती हैं। लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कि मतलब या आजकल मतलब ऐसा है कि जब भी आप मार्केट में जाते हैं तो एक फिक्स्ड प्राइस है, मतलब उनके बीच में आप यूँ समझ लो कि एक एग्रीमेंट हो गया है कि हमने ये वाला प्रोडक्ट इतने ही पैसे का देना है, हमने इससे कम हम नहीं करेंगे। अब अगर जो मतलब जो बायर होगा वो एक शॉप पे जाएगा, दूसरे पे जाएगा, तीसरे पे जाएगा, उसको लगेगा कि नहीं यहाँ पे तो आप प्राइस सबके सेम है, ये वन थाउजेंड से कम कर ही नहीं रहे हैं। तो देखो कि अब उसको कहीं भी, भी वो चीपर प्रोडक्ट नहीं मिलेगा, तो अब अल्टीमेटली वो फिर क्या करेगा, उसी प्रोडक्ट को ही वो खरीदेगा। तो this is the artificial rise of price भी हम बोल सकते हैं, ठीक है ना, कि मतलब जो प्राइस होगा वो आर्टिफिशियली ही बढ़ गया, ठीक है। तो अब देखो कि ये भी हमारे पास कार्टेलाइजेशन का जो है ये भी एक सोर्स है किसका, कास्ट पुश INFLATION का, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास इंक्रीज इन डीजल प्राइसेस। देखो डीजल प्राइसेस बढ़ेंगे तो ट्रांसपोर्टेशन कास्ट हाई हो जाएगी, ट्रांसपोर्टेशन कास्ट हाई होगी तो डिमांड स्टिल रिमेन कांस्टेंट, या फिर हम ये बोलेंगे ट्रांसपोर्टेशन कास्ट हाई होगी तो जो भी आपका आगे प्रोडक्ट्स वगैरह होंगे उनके ऊपर भी फिर आपने जो है वो चार्जेस लगाने ही हैं ट्रांसपोर्टेशन के, तो तब भी आपकी INFLATION होगी। इसी तरीके से नेक्स्ट है आपका increase in import cost. For example अगर देखो सैमसंग फ़ोन जो है ये साउथ कोरिया में बनता है, तो अगर वहाँ पर ही इसकी कास्ट बढ़ जाती है, मतलब आपने जो इम्पोर्ट कर रहे हैं जो कि आप साउथ कोरिया से इंपोर्ट कर रहे थे, अब वहाँ पे अगर साउथ कोरिया में इस सैमसंग जो मतलब फ़ोन है अगर इनकी प्राइस जो है वो राइज़ हो जाती है, तो अब आप इंपोर्ट जब करेंगे वहाँ से मतलब बाहर से ये चीज़ें मंगवाएंगे उस कंट्री से, तो तब आपके पास भी ये महंगी ही पहुँचेंगी। तो जब यहाँ पे आपको महंगा मतलब वो मिलेगा तो अब अल्टीमेटली क्या करेंगे कि फिर प्राइसेस को राइज़ करेंगे, तो प्राइस जो होंगे वो बढ़ जाएंगे, ठीक है ना। तो ये सारा जो मैंने आपके साथ प्राइसेस बढ़ जाएंगे तो INFLATION होगी। तो ये जो सारा मैंने आपके साथ डिस्कस किया है this is all about the, ये किसके बारे में था, INFLATION के बारे में, और उसके हमने सर्कमस्टांसेस जो कि मतलब फैक्टर्स थे जो मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं, डिमांड पुल और कास्ट पुश। डिमांड पुल में हमने, मैंने आपको बताया है कि गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर के बढ़ने से, डेफिसिट फाइनेंसिंग की वजह से, ब्लैक मनी की वजह से, हाई पॉपुलेशन की वजह से, इंक्रीज इन फॉरेन इन्वेस्टमेंट की वजह से, एक्सेस लिक्विडिटी की वजह से डिमांड जो है वो मार्केट में राइज हो सकती है। डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी तो purchasing power, purchasing power बढ़ेगी तो INFLATION होगी। इसी तरीके से कास्ट पुश INFLATION मैंने आपको बताया है, मानसून है, होर्डिंग है, कार्टेलाइजेशन है, इंक्रीज इन डीजल प्राइसेस है, इंक्रीज इन इम्पोर्ट कास्ट है। इसी के अलावा आप लेबर, वेजेस वगैरह ये सारी चीज़ें, रॉ मटेरियल की कास्ट बढ़ेगी तब भी बढ़ेंगे, ठीक है ना। तो all these are the factors due to which the INFLATION जो है वो हमारे मार्केट में अकर होती है या INFLATION बढ़ती है। तो थैंक यू डियर स्टूडेंट, अगर किसी को समझना आए तो वो मुझे नेक्स्ट जब हम क्लास लेंगे तो उसमें आप मुझे पूछ सकते हैं। Okay, thank you.